हेलो स्टूडेंट स्वागत आपका गुलेरी श्टडी पॉइंट क्लास से में शिवाम शर्माई स्टूएंट्स कल जो मैंने साइंस का वीडियो अप्लोड किया था अई होव आपने उस सारी क्योशन उनको रीड कर लिया होगा मैंने आपसे कहा था कि कल दुपैर के टाइम या इवनिंग टाइम में आपके लिए इंपोर्डेंट कोशन अप्लोड करूँगा हाला कि कुछ नुमेरिकल मैंने उसमें भी बनके आते हैं ठीक है उसी के कोडिंग आपका बोर्ड का पेपर बनता है तो इसमें आप यह मत कहिए बारव कमेंट करके इस सरा आपने सेंपल बेपर डाले कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं आपको कुछ नुमेर्स अंसर सेंपल बेपर आपको चाол नगता है थीक है अगर सारे कोशन अगड़ डालने लग जाओ तो तिनं 4-おकेशन आपके एक उसमें वीडियो में आजाएंगे और इतना आप एक दिन में पढ़ भी नहीं सकते हैं इसलिए important question का ही आपको वीडियो दिया जा रहा है तो इन important question को अगर आप पढ़ेंगे तो कल exam देने के बाद आपको खुद पता जाएगा कि कौन से question important है कौन से नहीं है तो please question को पूरा देखा करिया आदी वीडियो देखने के बाद ऐसे comment उल्टे सीले comment ना करें ठीक है तो आईए वीडियो को start कर लेते हैं इस वीडियो में आपको important numerical जो है आपके जो कल आपके exam में आ सकते हैं उन चीजों को आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो जो है इन दोनों चीजों को आप जरूर देख लेंगे यह आपके बहुत important topic है हाला कि कल वाले वीडियो मैंने यह topic आपको बताए नहीं है मैंने आपसे ही का था कि आज के इस वीडियो में इसको बताऊंगा तो आई यह वीडियो को start करते हैं चैनल पे नहीं है तो चैनल को परिपत का आरेक इसी तरीके का हो परिपत का आरेक जो है आपका चेंज भी हो सकता है उसमें जो रेशिस्टेंस यानि जो परतिरोद हैं उल्टे सीदे भी सेट हो सकते हैं तो आपके मैंने इसी तरीके तीन-चार क्योशन रख रखे हैं उन सभी कोशनों को आप जरूर कर लेना इसमें क्या होता है आपको क्या होगा एक तो कुल परतिरोद निकालना हुआ प्रतिवर्ति धारा आप या नहीं प्रभाई धारा आपको निकालनी पड़ेगी ठीक है यह आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है इस क्योशन को बिल्कुरी स्किप मत करना है ऐसे एक दो कोशन आप करके जरूर जाना आगे देखेंगे एक यह कोशन है काफी ज्यादा बार पूछे जाने वाला है 600 वाट अनुमत का कोई रेपरिजेटर है जो 8 घंटे लगाता जाँ पर अब इसके पैसे हैं तो आप बटाएंगे 20 डेसकी ठीक है पहले आप डवू निकाल देना फिर उसकी मल्टिप्लाइए कर देना आपको पता जल जाए कि दुर्बगा उसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ सरक्रीट डिया इसमें आपको पुल प्रतिरोध बताना है और इसमें current बताना है अधिकतर चीजों में current और प्रतिरोध यह आप से पूसता है voltage आपकी given रहती है और प्रतिरोध आपका जो normal हर एक सरक्रिट का जो है आपको दिया रहेगा यानि हर रेशिस्टर में आपको सरक्रिट में प्रतिरोध गिवन रहते हैं और cool प्रतिरोध उसमें अब पूसता है आपसे आगे देखेंगे इसे भी important question मालने आप बिल्कुल विद्ध प्रतिरोध इपसा से क्या भी प्रतिरोध के तार का प्रतिरोध चारों में किसी प्रतिरोध की किसी अन्य तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई L upon 2 तथा मोटाई 2 A है ठीक है इस question को आप करके जरूर जाना इस तरीके question आपको मिल सकता है paper में और उसी तरीके सबसे very very important question जिसे आप बोलेंगे very very important question इसमें जो है दो टाइप्स के question पूछे जाते हैं हो सकता है कि खाली आपसे single boost दे हो सकता है कि दो बार boost दे कि आप दो ओम तीन ओम और 6 ओम के तीन प्रतिरोध आपको दिये र जरूरी है ठीक है इस question को आप जरूर कर लेना ये question छोड़ना मत बहुत ही important question है आप देखिए कोई 4 अंतरशावी गंतियों के नाम बताईए ठीक है ये भी आप देख लेना और एक ये इस तरीके question इसमें जो है आवेश का और विवांतर से related आपका एक question जरूर आता है ठीक एक current के लिए i equals to qi qt जो आपको formula देगा q equals to it and q.t आपका आजएगा है ठीक है ये formula आप जरूर याद करके रखेगा नहीं तो आपको फेबर भोजा दिक्कत पढ़ने वाली है i equals to current जो होता है आपका क्या होगा charge बट्टा time आपका रहने वाला है ठीक है next देखेंगे आप पांच ओम के जो चार परतिरोध निम्न परकार से किसी परिपद में जुड़े हुए हैं परिपद का तुल्य परतिरोध याद करना है आप देखेंगे चार परतिरोध आपके देखोई diagram मैंने आप से आप से गाता अलग अलग तरीकिके diagram आपको सामने दिया हुआ है तो ज ठीक है यहाँ पर आपको सब्सक्रीर डिग्राम दिया अलग अलग पृतिरोध आपको दिया है अब नीचे आपने क्या फाइंड करना है हाँ देख लेते हैं देखो हर किसी में आपको पृतिरोध और प्रभाही दारही फाइंड करना है एक इस तरीके के आपका रखर देखेंगे हमारे शरी में वसा का पाचन कहां होता है यह भी देखेंगे आप ठीक है वट विल हैपन टू प्लांट इट्स जाइलम रिमूब्ड ठीक है यह वाला हम एनलोगों से आपका कट चुका है इसको नहीं बता रहा हूं यह आपका स्लिबस में नहीं है ठीक है इवले इसको आप पढ़ लेंगे और इसमें एक टॉपिक में आपको और बताएता हूं कि कहते हैं आप जो इसको भी आप अच्छे देख लेना और जो रिफ्लेक्शन वाला चैप्टर है इसमें रिफ्लेक्शन से लेटेड जो साइन आई अपन साइन आइस नेलो है उसको भी आप इसमें और देख लेजेगा जो कहते हैं डाइग्रम यानि कौनके मिरर और कौनवेक्स मिरर की इमेज है कहां का बंदियन का डाइग्रम भी आपसे पूछा जा सकता है और लास्ट चैप्टर जो आपका अवर इंवारमेंट उसमें फूर्ट चैन वाला और ट्रॉपिक लेवलवाला कोशन आपका जरूर कर लेना क्योंकि उससे भी कोशन आपका जरूर बनएगा ठीक है और कोई बीकोशन आपका वैसे मेरे कोडिंग छुटा नहीं है चोटा नाजरा फिर यह पूर्ट आपको बता दिये हैं फिर भी अगर कोई कोशन आपका इसकिप हो आप जरूर पढ़ लीजिगा ठीक है तो इनको पढ़ने के बाद जो कल पेपर देखेंगे प्लीज कमेंट करके आप जरूर बताएं कि आपको पेपर कह सके मिलते हैं नेक्स टूडियो के साथ नेक्स अपडेट के साथ ठेंक यू